प्रिय छात्रों, आज की कक्षा में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत है। हमने स मे प्रियः जो ग्यारहवां पाठ था उसको आधा ही पढ़ा था। अब हम शेष भाग को पढ़ेंगे। भूमिका आप पहले जान चुके हैं, लेकिन पूर्व की तरह ही मैं आपको संधियों से, प्रत्ययों से, समासों से और अन्य व्याकरण की जानकारियों से परिचित करवाऊंगा। आप अपना कागज पेन साथ रखेंगे और उसे लिखते चलेंगे। आइए हम किस प्रकार से गीता के श्लोकों का उच्चारण करते हैं, उससे पूर्व मंगलाचरण के तौर पर हम भगवान श्री कृष्ण के चरणों में एक श्लोक के माध्यम से प्रणाम करेंगे। श्री कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रणतः क्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः। इसका शाब्दिक अर्थ है, प्रिय छात्रों, जो प्रभु श्री कृष्ण को प्रणाम करता है, अर्थात उसके प्रति समर्पित हो जाता है, समर्पित होते ही उसके समस्त सांसारिक कष्ट नष्ट हो जाते हैं। ऐसा इस श्लोक में महर्षि वेद व्यास द्वारा कहा गया है। हम अपने पाठ के श्लोक को पढ़ेंगे। अभ्यासेप्य समर्थोसि मत कर्म परमो भवः मदर्थम अपि कुर्वाणि कुर्वन् सिद्धिमवाप्स्यसि। सब जगह भगवान सफलता के लिए सूत्र बता रहे हैं अर्जुन को, ऐसा नहीं कर सकता तो ऐसा कर ले, ऐसा नहीं कर सकता तो ऐसा कर ले, ऐसा नहीं कर सकता तो ऐसा कर ले। सरल से सरल, सरल से सरल विधि की ओर भगवान बढ़ते जा रहे हैं। अब कह रहे हैं अभ्यासेपि, अभ्यासे जमा अपि, और आगे है असमर्थ है जमा असी, असमर्थोसी। असमर्थोसी के अंदर यहाँ विसर्ग संधि का नियम है, और अभ्यासे जमा अपि यहाँ यण संधि है। अभ्यास के करने में भी अगर तू असमर्थ है, पूर्व श्लोकों में हमें आपने बताया था अभ्यास मतलब भगवान का स्मरण चिंतन, भक्ति योग को यहाँ अभ्यास के नाम से जाना गया है।
तो तू भक्ति योग को करने में भी अगर असमर्थ है तो मत कर्म परमो भव है। मत माने मेरे, कर्म माने कामों को करने के लिए परा भव, परमो भव है, मेरे अधीन हो जा, मेरे आश्रित हो जा। जब भी कर्म करे तो ये मत मान कि मैं मेरे लिए कर्म कर रहा हूँ, ये मान मैं भगवान के लिए कर्म कर रहा हूँ, ऐसा तेरा समर्पण भाव हो जाए। तू राम राम श्याम श्याम श्री कृष्ण राधे श्याम कीर्तन आदि नहीं कर सकता, मेरा चिंतन नहीं कर सकता, तो जब जब भी जो जो काम करता है वो मैं भगवान के लिए कर रहा हूँ, ऐसा मान। फिर क्या कह रहे हैं, बड़े सुंदर बात है, मदर्थम अपि कर्माणि, अगर तू मेरे लिए भी कर्म नहीं करेगा तो तेरे को सिद्धि प्राप्त नहीं होगी, और अगर तू मेरे लिए कर्म करेगा तो सिद्धि में वापसी, सिद्धि प्राप्त हो जाएगी। सिद्धि माने जीवन में सफल हो जाएगा, इस संसार के दुख के सागर से तैर जाएगा, तेरी आत्मा का कल्याण हो जाएगा। प्रिय छात्रों, यहाँ एक शब्द है मत अर्थम अपि, मदर्थम अपि, और एक शब्द है कुर्वन जमा सिद्धिम जमा अवाप्स्यसि। ये संधियों का बहुत प्रयोग हुआ है और मैंने आपको संधि छेद करके पढ़ दिया। इस प्रकार से आप अपनी परीक्षा उपयोगी अर्थ लिखोगे। भगवान ने कहा है अर्जुन, अगर तू भक्ति योग करने में भी असमर्थ है तो समस्त कर्मों को मेरे लिए करने वाला बन जा। अगर तू मेरे लिए कर्म करने वाला बन गया, इस प्रकार से तैने कर्म करेगा तो जरूर ही सफलता को प्राप्त हो जाएगा, तेरी आत्मा परमात्मा को प्राप्त कर लेगी। फिर प्रभु आगे अर्जुन को उपदेश देते हुए बारहवें अध्याय में भक्ति योग का अगला श्लोक हम पढ़ते हैं। समः शत्रौ च मित्रे च तथा मानापमानयो शीतोष्ण सुख दुखेशु और समः संग विवर्जितः। भगवान ने कहा, अर्जुन, जिनको तू शत्रु मानता है, जिनको तू मित्र मानता है, उन दोनों में शत्रु में ईर्ष्या का भाव होता है, मित्र में राग का भाव होता है। जिसे हम चाहते हैं वह मित्र है, जिसे नहीं चाहते वह शत्रु है। तो ये दोनों ही शब्द हैं, शत्रु मित्रे च। मित्रे सप्तमी का एक वचन है और शत्रु शब्द का शत्रु सप्तमी का एक वचन है। उन दोनों में समान भाव कर ले। उसके बाद मानापमानयो, किसी से चाहे तुझे सम्मान मिले, इज्जत मिले, चाहे तुझे अपमान मिले। और पहला शब्द जोड़ दिया सम है, उसमें भी समान हो जा। मानम च अपमानम च तयो हो समाहार मानापमानयो, इस प्रकार से बन जाएगा। आइए आगे बढ़ते हैं। शीतोष्ण सुख दुखेशु, शीत का अर्थ है सर्दी ऋतु, उष्ण का अर्थ है गर्मी की ऋतु। या आप भोजन में लेंगे तो गर्म भोजन या ठंडा भोजन, या गर्मी की ऋतु या सर्दी की ऋतु। ये प्रभु ने इसमें द्वंद्व गिनाए हैं। गीता में प्रभु ने सभी द्वंद्वों से परे रहने के लिए अर्जुन को उपदेश दिया गया है कि जब तक तू समस्त प्रकार के अपने और पराये के भेद को नहीं मेट पाएगा तब तक मुझे प्राप्त नहीं हो पाएगा। तो गर्मी को भी समान समझ, सर्दी को भी समान समझ, सुख को भी समान और दुख को भी समान। समय शब्द का प्रयोग है क्योंकि गीता में योग हर योग को क्या कहा, समत्वम योग मुच्यते। जो समता है उसी का नाम योग है। जब तक समता नहीं होगी, भेद नहीं मिटेगा, एक नहीं होगा, तब तक जो है ना प्रभु को नहीं पा सकेगा। संग विवर्जित है और साथ से दूर हो जा। किसी भी पदार्थ का, किसी भी वस्तु का तैने संग नहीं करना, लगाव नहीं करना, संग से रहित हो जा। विवर्जिता माने रहित हो जाता। वि उपसर्ग है, व्रज धातु है और कतय प्रत्यय है। तो हम कैसे लिखेंगे, हे अर्जुन, शत्रु में तू शत्रुता का भाव ना रख, मित्र में तू प्रेम का भाव मत रख, मान होने पर तू खुशी को मत प्राप्त कर और अपमान होने पर कष्ट को मत प्राप्त कर। सर्दी, गर्मी और सुख दुख इस प्रकार के द्वंद्वों में समान हो जा और समस्त पदार्थों के संग से रहित हो जा। ऊपर से पहले श्लोक से जुड़ जाएगा कुर्वन् सिद्धिम अवाप्स्यसि। इस प्रकार से कर्म करते हुए तू मेरे को ही प्राप्त हो जाएगा। प्रिय छात्रों, प्रभु बड़ी सरलता से अर्जुन को बता रहे हैं, अथ जमा एतद जमा अपि अशक्तः असि कर्तुम मद योग आश्रितः। अब प्रभु ने कहा इसके बाद भी, इतनी सरलताएँ बताने के बाद भी प्रभु कह रहे हैं मद योगा आश्रितः, मेरा सहारा लिए हुए भी तू अगर कर्म करने में असमर्थ है तो तुझे क्या करना है। अगर तू मेरी भक्ति को नहीं कर सकता और मेरे आश्रित नहीं हो सकता तो तुम्हारे लिए मेरे को पाने का सरलतम साधन क्या है? सर्व कर्म फल त्यागम।
सब प्रकार के कर्मों के फल का तू त्याग कर दे। ततः कुरु, ततः माने उसके बाद, यतात्मवान, जो यत्न करने में अपनी आत्मा को लगा दे। आत्मवान आत्मा से युक्त और यतात्मान प्रयत्नशील। तो प्रभु ने जो बात कही उसको कैसे कहेंगे? अगर तू भक्ति योग के मार्ग को अपनाने में और मेरे आश्रित, मेरे परायण होकर के भी कर्म नहीं कर सकता तो तुझे जो कर्म किए जा रहे हैं तेरे द्वारा उनके फल का त्याग करने का प्रयत्न करे, ऐसा तू हो जा, उससे तुझे क्या हो जाएगी? सिद्धि प्राप्त हो जाएगी। आगे आइए, क्या कहते हैं प्रभु, किस प्रकार से फिर बार-बार उसी बात को कह रहे हैं जिससे अर्जुन का और मानव मात्र का कल्याण हो। ये गीता केवल अर्जुन के लिए प्रभु ने नहीं कही, अपितु प्रत्येक मानव के लिए किस प्रकार से वह मनुष्य जीवन को सफल बनाए, किस प्रकार से संसार से भ्रष्टाचार, अनाचार, दुराचार, अत्याचार ये मिट सकें, ये भाव मनुष्य में जग सके, इसके लिए अर्जुन को माध्यम बना करके इस गीता का उपदेश दिया गया। अब क्या करें देखिए प्रभु, तुल्य निंदा स्तुतिर्मौनी संतुष्टो येन केनचित् अनिकेतः स्थिरमति भक्तिमान मे प्रियो नरः। अब अर्जुन ने पूछा था कि प्रभु जो सगुण साकार को भजते हैं वो अच्छे हैं या निर्गुण को भजते हैं वो अच्छे हैं? इसके उत्तर में प्रभु कह रहे हैं कि जो सगुण साकार को भजते हैं वही मेरे को प्रिय है, लेकिन उनका भाव कैसा हो, उनका विचार कैसा हो। आप सभी जानते हैं प्रिय छात्रों, भाव से व्यक्ति का संसार में भाव है। भाव का तात्पर्य है विचार और भाव का अर्थ है मूल्य। यदि किसी व्यक्ति के भाव उच्च हैं, श्रेष्ठ हैं, अपने पराये से दूर के हैं, सबके हित के हैं, तो उस व्यक्ति की बहुत बड़ी कीमत है। यदि संसार में कोई आज याद किया जाता है और यदि किसी का इतिहास है, तो जो त्यागी तपस्वी व्यक्ति रहे हैं और जो भारत के एक सूत्र को अपनाया, वसुधैव कुटुंबकम, ये धरती ही सारा परिवार है मेरा, ऐसी भावना से जिन्होंने जीवन जिया है वे आज भी जीवित हैं, कल भी जीवित रहेंगे। तुल्य निंदा स्तुति मौनी। हम बता रहे हैं कि प्रभु ने इस प्रकार कहा, अर्जुन, कोई व्यक्ति तेरी निंदा करता है, कोई व्यक्ति तेरी स्तुति, निंदा का अर्थ चुगली, बुराई, तेरे को गलत बताता है, और कोई तेरी स्तुति, बड़ाई, प्रशंसा करता है, तो तुल्य है, उसमें बराबर रहना आता है। मौनी, उसका उत्तर भी नहीं देना है, क्योंकि विद्वानों ने कहा है कि मौनम सर्वार्थ साधनम। सभी कम पढ़े लिखे गांव के लोग भी कहते हैं, एक चुप और सौ को हराए। तो प्रभु ने वही सूत्र दिया और प्रभु के सूत्र को ही हम बोलते हैं, मौनी, चुप रहो, संतुष्ट है। मौन रहने के साथ साथ नाराज नहीं होना, संतुष्ट प्रसन्न भी रहना है। ये न केनचित, जिस किसी भी प्रकार से निंदा करे चाहे कोई, तेरी स्तुति करे, तेरे को मौनी बनना है, तेरे को संतोष भी रखना है। ये न केनचित, जिस किसी के द्वारा चाहे तेरी निंदा की गई, चाहे तेरी स्तुति की गई, तो तेरा भाव ऐसा हो। और क्या अनिकेत है, देखो निकेत नाम घर का है और अनिकेत है, और घर जब होता है तो व्यक्ति में संग्रह की भावना होती है, तो तेरे को घर से रहित भी होना है। जितने साधु महात्मा अपने घर आश्रम बनाते हैं, वे यो मान लो संसार के कीचड़ में धस गए। तो इसीलिए प्रभु ने कहा अनिकेत है, तुझे कोई घर भी नहीं बनाना, मतलब संग्रह भी नहीं करना। घर बनाते ही संग्रह हो जाएगा। स्थिरमति, और तेरी जो बुद्धि है वो मेरे में टिक जाए। ऐसा जो मतिमान, भक्तिमान शब्द है, ऐसा जो भक्ति करने वाला है, इन व्यवहार को अपना करके जो भक्ति करता है, मैं प्रिय न रहा है, वही व्यक्ति मेरे को प्यारा है, और कोई धनवान बलवान कोई व्यक्ति मुझे प्रिय नहीं। तो कैसे लिखोगे? प्रभु ने कहा अर्जुन, जो व्यक्ति निंदा और स्तुति में समान रहता है, सबकी चुप होकर के सुनने की शक्ति रखता है, संतुष्ट भी रहता है, घर अर्थात संग्रह की भावना से भी दूर रहता है, बुद्धि को भी जिसने सांसारिक वस्तुओं से स्थिर कर लिया है, मेरे में टिका लिया है, ऐसी भक्ति करने वाला, ऐसे चाहने वाला, ऐसा दैनिक व्यवहार करने वाला व्यक्ति सभी व्यक्तियों में मुझे प्रिय है। प्रिय छात्रों, हम प्रभु की बात को सुन रहे थे, यो न हृष्यति न द्वेष्टि, न शोचति न कांक्षति, शुभाशुभ परित्यागी भक्तिमान यह स मे प्रिय। है जैसा कि पाठ का नाम है, अर्जुन ने सवाल किया था, उसी का उत्तर दे रहे हैं भगवान। यो न रहस्यति, जो खुशी की बात को सुन करके प्रसन्नता को प्राप्त नहीं होता, न द्वेष्टि, ये सब क्रियाएं हैं, और न द्वेष करता है, न सोचती, न किसी की बात के बारे में सोच करता है, चिंता करता है, फिक्र करता है, मतलब हानि हो गई तो फिक्र नहीं करता, और न कांक्षति, और न ही किसी चीज को चाहता है। शुभ अशुभ, चाहे अच्छा कार्य है और चाहे बुरा कार्य है, उसमें उसका परित्यागी, चारों ओर से उसके फल का जो त्याग कर चुका है, शुभ कर्म के फल का भी त्याग जिसने कर दिया और अशुभ कर्म के फल का त्याग भी जिसने कर दिया, ऐसा जो भक्ति युक्त व्यक्ति है, भक्तिमान का अर्थ जहां भी मान शब्द लगता है, बुद्धिमान बुद्धि वाला, धनवान धन वाला, लक्ष्मीवान लक्ष्मी वाला, भक्तिमान भक्ति वाला, ऐसी भक्ति करने वाला व्यक्ति सभी व्यक्तियों में मुझे प्रिय है। ये प्रभु ने कहा। प्रिय छात्रों, आज की कक्षा हम यहीं समाप्त करते हैं और जो जो व्याकरण की बातें आपको बताई वे सब लिखेंगे। जितने श्लोक आपने पढ़े हैं उनका सीधा सा सरलार्थ सरल भाषा में, अपनी भाषा में, अपने भावों में लिखेंगे। पढ़े हुए को तभी समझा जाता है जब हम जा कर के घर पर अभ्यास करते हैं, अन्यथा तो उपदेश या ज्ञान, पढ़ी हुई बात चिकने घड़े पर पड़ी हुई पानी की बूंद की तरह हो जाती है, फिसल जाती है, चली जाती है। हम चाहेंगे कि आप अभ्यास करेंगे और अपनी परीक्षा की तैयारी में लगे रहेंगे। जो विद्या के धन को प्राप्त करता है वह व्यक्ति जीवन में सफल होता है। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ में आज की कक्षा पूर्ण होती है और अगली कक्षा में हम शेष श्लोकों के साथ अभ्यास को पूर्ण करेंगे। जयतु संस्कृतम, जयतु भारती।